हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम JOA IT 817 का जो रिज़ल्ट आया है और जिन भी कैंडिडेट का सिलेक्शन हो चुका है उनको हमारे चैनल की ओर से हार्दिक शुभकामनाएँ, और जिनका नहीं हुआ है उनके लिए मैं काफ़ी ज़्यादा हताश हूँ और काफ़ी ज़्यादा उन सभी के लिए मेरी उनके साथ संवेदनाएं भी हैं। लेकिन इसमें क्या कर सकते हैं, ये तो आपको पता है कि ये तो एक प्रोसेस है जिसमें कुछ कैंडिडेट को सिलेक्ट होना है और कुछ को जो है आगे फर्दर प्रिपरेशन के लिए तैयारी करनी है। लेकिन आपको पता है कि काफ़ी लंबा समय जो है इस भर्ती को हो चुका है और वेटिंग से भी काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट को इसमें जॉब मिलने वाली है। तो यही इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वेटिंग जो है कितने तक जा सकती है। और यहाँ तक कि मैं बता दूँ, मैंने भी जो है एग्ज़ाम दिया था लेकिन जो है मेरा सिलेक्शन भी नहीं हुआ है। मैं O B C U R category से हूँ और मेरे 49 पॉइंट समथिंग मार्क्स थे और मेरा भी सिलेक्शन नहीं हुआ है। लेकिन मुझे उन कैंडिडेट के लिए निराशा है जो लगभग इसी का ही वेट कर रहे थे। मैं तो जो है करंटली एनएचएम के अंडर जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर जॉब कर रहा हूँ और मुझे 32 प्लस के सैलरी मिल रही है, तो मुझे इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन उन कैंडिडेट के लिए मुझे निराशा हो रही है जो लगभग इसी एग्ज़ाम के लिए जो है काफ़ी समय से इसका रिज़ल्ट का वेट कर रहे थे और उनके पास कोई भी जॉब नहीं थी। लेकिन मैं उन्हें बता दूं, जिनके भी जो मार्क्स है वो लगभग एक या दो कम है, उनका जो है वेटिंग से सिलेक्शन होने के चांस इसमें, इसमें काफ़ी ज़्यादा है। तो आप देख सकते हैं। तो हम आज, आज आपके साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हम आपके टॉपर्स और लास्ट जो है यहाँ पर डिस्कशन करेंगे और उसके बाद जो है हम देखेंगे कि वेटिंग जो है कितने तक आ सकती है और कितनी कितनी कट ऑफ गई है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ जो है आपके लिए ये असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में जो है यहाँ पर JOA IT 817 के कैंडिडेट के मार्क्स आपके सामने रखे हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो टॉपर्स हैं जो कि अमन कुमार जी 817 में आप देख सकते हैं, इन्होंने जो है हायर एजुकेशन चूज़ किया है, जबकि इनको रेगुलर सीट भी मिल सकती थी, तो इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ही जॉब करने का सोचा है। तो आप देख सकते हैं कि 79 जो मार्क्स है JOA IT 817 में, वो जो कैंडिडेट है अमन कुमार, ये जो है टॉपर्स हैं। और उसके बाद आप देख सकते हैं हिमांशु, इन्हें जो है एक्साइज रेगुलर बेसिस पर मिला है। और इसके बाद आप देख सकते हैं राहुल जो हैं और मंजीत है। तो आप देख सकते हैं कि 79 टॉपर है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ तक जा रहे हैं। तो मैंने आपको ये पूरी जो है पीडीएफ जो मेरे पास है, मैं आपको अपने जो है टेलीग्राम चैनल पर इसे प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आप देख सकते हैं कि 76 और 70 कहाँ तक ये जो है जा रही है। तो आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पेज नंबर वन उन्नीस कैंडिडेट तक देख सकते हैं कि 69 में आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा कैंडिडेट है। पॉइंट में इसमें फ़र्क पड़ रहा है, पॉइंट सेवन वन फिफ्टी। और इसी तरह से आप देख सकते हैं कि कट ऑफ हाई जाने का रीज़न इसमें कितना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं।
ये आपके पास जो है मैंने फिफ्ट टॉप फिफ्टी जो कैंडिडेट है उनकी यहाँ पर लिस्ट यहाँ पर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जैसे कि अक्षय कुमार जी है, इनके 67 है, इन्हें एक्साइज रेगुलर बेसिस पर मिल चुका है। तो ये आप देख सकते हैं ये यहाँ पर जो है मैंने असेंडिंग ऑर्डर में आप अपने मार्क्स दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये अब लास्ट के सत्रह सौ पचासी जो कैंडिडेट है, यहाँ पर इनके आप मार्क्स दे सकते हैं कि 47.3 वाले ए बी सिलेक्ट हो चुके हैं, इन्हें स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड मिला है। और उसके बाद जो है अतुल भाटिया 47.57 इनका भी जो है स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में सिलेक्शन हो चुका है। और जो ये कैंडिडेट है ये तो आ, या तो आपके जो है S C B P L या आपके पास एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से हो सकते हैं। अभी ऑफिशियली कट ऑफ नहीं आई है, जैसे ही ऑफिशियल कट ऑफ आती है वो भी मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर दूंगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो शिल्पा देवी है इन्हें forty seven point five five में हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर मिल चुका है। तो आप देख सकते हैं कि ये मैं आपके लिए यहाँ पर जो है ये मार्क जो है असेंडिंग ऑर्डर में लेके आया हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप कितना वेरिएशन आपको देखने को मिल रहा है। एक ही पॉइंट पर दो दो कैंडिडेट है। आप देख सकते हैं कि ममता और अनुज शर्मा जो है सेम पॉइंट पर इनका जो सिलेक्शन हुआ है। तो आप देख सकते हैं एक को सिविल सप्लाई कॉर्पोरेशन मिला है, एक को स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड मिला है। तो ये आप देख सकते हैं। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि 47.1, 47.21, 47.18 जो लास्ट का कैंडिडेट जो I T 817 में सिलेक्ट हुआ है, तो आप यहाँ पर देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये जो सिलेक्शन हुआ है ये 46, 47 पॉइंट ये लगभग मैं असेंडिंग ऑर्डर में आपके लिए पूरा डिटेल यहाँ पर लाया हूँ, तो आप इसे अच्छे से एनालिसिस कर सकते हो। जो लास्ट कैंडिडेट जो सिलेक्ट हुआ है मैं आपको बता दूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं फोर्टी टू पॉइंट सॉरी ये, ये लास्ट नहीं है, अठारह सौ इकतालीस पोस्टें जो है फिल हुई है। तो आप देख सकते हैं thirty two point six four वाला कैंडिडेट जो है उसका सिलेक्शन हो चुका है, उसे स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड मिल चुका है। तो आप देख सकते हैं। और 33 वाला भी तन्वी नरियाल, इनका भी सिलेक्शन हो चुका है। 35.10 वाला जो है उसका भी सिलेक्शन हो चुका है। ये जितने भी कैंडिडेट है लगभग 40 से 50 के करीब ये कैंडिडेट रहेंगे। ये जो है या तो आपके पास S C B P L या S C ex serviceman कोटे से हो सकते हैं, या S T ex serviceman कोटे से हो सकते हैं, या O B C B P L से हो सकते हैं। तो उनके जो मार्क्स हैं ये रहने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं कि लास्ट जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ है वो 30.64 जो मार्क्स है उस पर सिलेक्ट हो चुका है। और आप देख सकते हैं कि ये कहाँ तक जा रहा है, लगभग आपके लगभग 50 से 100 के करीब कैंडिडेट ऐसे हो सकते हैं जिनका लगभग 40 से 45 के बीच, 40 से 50 के बीच में सिलेक्शन हुआ है। ये सारे आपके कैटेगरीज के जो सब कैटेगरीज के कैंडिडेट है वो रहने वाले हैं। अब हम जो है इस पर आगे चर्चा करते हैं कि इसमें कट ऑफ कितनी गई है और कितने तक जो है वेटिंग आ सकती है। तो आप देख सकते हैं कि JOA IT 817 में कितनी कट ऑफ रही है। अभी ऑफिशियली कट ऑफ नहीं आई है, लेकिन इसमें जो है लगभग ज़्यादा वेरिएशन होने के चांस नहीं है, लगभग पॉइंट में आपको कुछ वेरिएशन हो सकता है। तो आप जनरल जो कैटेगरी इसमें आप देख पा रहे हैं, जो जनरल इसमें कैटेगरी है उसमें जो है कट ऑफ जो गई है काफ़ी ज़्यादा हाई कट ऑफ रही है, जो कि पचपन पॉइंट सेवन टू के करीब जो है कट ऑफ रही है। लगभग आप समझ सकते हो कि डीवी से लगभग दस मार्क्स हाई कट ऑफ गई है। इसमें कट ऑफ जाने का ज़्यादा चांस यही है कि डॉक्यूमेंट के मार्क्स जो है कई कैंडिडेट को लगभग सात से आठ आठ मार्क्स जो है लग चुके हैं। और लगभग आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में जो कट ऑफ गई है वो लगभग काफ़ी कम गई है। इसमें जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ है वो लगभग आपके 49 पॉइंट जो है थ्री थ्री वाला कैंडिडेट भी सिलेक्ट हुआ है, क्योंकि मेरे नोन में मेरे ऑफिस में एक कैंडिडेट हैं जिनका जो है लगभग 49.55 के ऊपर जो है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में सिलेक्शन हो चुका है। तो उसके बाद एस सी जो आपकी यू आर की कट ऑफ है वो लगभग 50.70 के आसपास जो कट ऑफ गई है, यानी कि 50.70 कट ऑफ जो है एस सी कैटेगरी में गई है। और उसके बाद O B C U R category जिसमें कि आपकी जो कट ऑफ है वो लग, लगभग 50.10 जो कैंडिडेट है वो जो लास्ट कट ऑफ गई है। और एस सी यू आर में भी लगभग एस टी यू आर में भी लगभग 50 को टच करके ये कट ऑफ गई है, लगभग 50.5 के आसपास ये कट ऑफ गई है। तो अब इसमें जो है वेटिंग आपकी कितने तक निकल सकती है, और वेटिंग लिस्ट आपको पता है कि ज़रूर इसमें आएगी। इसमें काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट ऐसे भी हैं जो या तो कहीं और जगह रेगुलर हो चुके हैं। आपको पता है कि रेगुलर होने के बाद आपको कई बेनिफिट्स वहाँ पर मिलने स्टार्ट हो जाते हैं, और यहाँ पर आपको पता है कि कम सैलरी में लगभग ग्यारह बारह हज़ार पर आपको दो साल सर्वाइव करने होंगे या दो ढाई साल सर्वाइव करने होंगे, और रेगुलर होने के बाद वहाँ पर आपकी सीनियरिटी भी जो है लैप्स हो जाएगी। कई कैंडिडेट ऐसे ऐसे भी होंगे जो लगभग दो ढाई साल रेगुलर होके उन्हें हो चुके होंगे, वो अपनी सीनियरिटी जो है यहाँ पर ख़त्म करेंगे, तो सीनियरिटी जो है उनकी ख़त्म हो सकती है इस बेसिस पर। तो आप देख सकते हैं कि कितनी जो कट ऑफ है यहाँ पर जा सकती है, तो जो वेटिंग लिस्ट यहाँ पर जा सकती है लगभग यदि जो है साढ़े बुंजा या फिफ्टी थ्री के आसपास जनरल में जो है कैंडिडेट उनका जो सिलेक्शन जो है वेटिंग के लिए हो सकता है। मैं इसलिए ये कह रहा हूँ क्योंकि इस पॉइंट पर लगभग चौवन पचपन के बीच में जो है काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट रहने वाले हैं, तो लगभग साढ़े तिरपन से ऊपर ही आप मान के चलिए कि आपकी वेटिंग जो है क्लियर हो सकती है। और इसी प्रकार ई डब्ल्यू एस में 46 से अबव वालों की ही वेटिंग क्लियर हो सकती है। एससी कैटेगरी में 48 वालों या 8 मार्क्स से ऊपर वालों की ही वेटिंग क्लियर हो सकती है, और ओबीसी में 47 तक के जो कैंडिडेट है उन्हें वेटिंग उनकी क्लियर हो सकती है, और एसटी 48 तक जो है वेटिंग क्लियर हो सकती है। तो ये सिनेरियो उसमें रहने वाला है, और ज़्यादा आप उम्मीद रखिए मत रखिए कि 45 तक की वेटिंग जाएगी, ऐसा नहीं हो सकता। लगभग सौ सौ डेढ़ सौ के करीब कैंडिडेट ऐसे हो सकते हैं जिन, जो कहीं और सेटल हो चुके होंगे, बाकी इसमें कैंडिडेट जो है ज्वाइन करेंगे। तो ये जो है लगभग इसमें waiting panel रहने वाला है। बहुत जल्द जो है इसके रिगार्डिंग भी जो है आपको हमीरपुर चयन आयोग से इसकी ऑफिशियल Cut off और जो है इसकी जो waiting panel के साथ लिस्ट आपको अपलोड की जाएगी। वैसे तो कमीशन को बिल्कुल साथ में ही ये लिस्ट अपडेट कर देनी चाहिए थी, लेकिन कमीशन के द्वारा ऐसा नहीं किया गया है। अब देखते हैं कि कब तक ये लिस्ट आती है। तो आप हताश मत होइए और अपने अगले एग्ज़ाम की तैयारी में आप डट जाइए। इसके बाद आपको एचपीयू में लगभग 200 के पदों पर जो है JOA IT और क्लर्क की भर्ती देखने को मिल जाएगी। एक हफ्ते के अंदर अंदर उसके शायद विज्ञापन निकलने वाले हैं, तो आप उसके लिए भी तैयारी कर सकते हैं। अब आपको पता है कि अब JOA IT में कुछ रश कम हो चुका है, लगभग सतारह से अठारह सौ कैंडिडेट यहाँ पर लग चुके हैं। कुछ आपके 903 और नौ सौ उनतालीस में भी सिलेक्ट होंगे। तो आप हताश मत होइए और अपनी तैयारी को कंटिन्यू कीजिए। तो बस यही है इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ सिनेरियो लेकर आ गया था। तो आज की वीडियो आपको किस प्रकार की लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो एंड इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam से जुड़े रह सकते हो। धन्यवाद।